हलो दोस्तों आप सब का न्यू गोवर्मेंट जो चनल में स्वागत इचले वीडियो को शुरू करते हैं आरानभी ग्रूप डी मुंबई जो आपका यहाँ पे जोन था उसकी लिस्ट यहाँ पे जारिक कर दी गई है जिन candidate को PT के लिए बुलाई जाएंगा उन candidate की यहाँ पे लिस्ट जारिक कर दी गई है तो आप कैसे चिक कर सकते हैं और साथ ही इसमें कितने candidate लिये हैं उस सब हम इस वीडियो में देखेंगे तो चले आपके साथ एक दोका हुआ है देखिए इसमें सिप यहाँ पर 13,880 ही candidate यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल लिस्ट जो थी उसमें से केवल टोटल यहाँ पे 13,8880 ही candidate यहाँ पे PT के लिए सेलेक्शन किये गए हैं और अगर बात करें हम यहाँ पे आपकी मार्क की तो मार्क्स यहाँ पे नहीं दिखा जा रहे हैं यहाँ पर साभ तरीके से लिखा हुआ है कि जो आपके roll number है वही सिफ यहाँ पर publish किए गए है और वो roll number भी वो है जो सिर्फ P.E.T. के लिए यहाँ पर qualify कर दिए गए है तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लिखा हुआ है साभ तरीके से जो आपकी यहाँ पर नॉर्मलाइज म RRB के official site पे वहापे आप अपना registration number और साथी date of birth डालके देख सकते हैं तो वह आप 15 March 2019 से आप देख सकते हैं अभी सिफ यहापे इनों ने जो है वो PT के लिए list जरी की है और इसमें सिफ आपको roll number दिये हुए है तो देखिए यहापर इनों ने बहुत बड़ा यह धोका किया ह आपके साथ कि आपका result ना देखकर यहापे सिफ list of candidate यहापर दिखा सकते हैं list of candidate shortlisted for physical efficiency test जो कि physical efficiency test होने वाला है आपका उसके लिए सिर्फ यहापे आपको मुंबई zone में यहापे आपको सिर्फ यहापे candidate की list जारी किर्दीगी है तो देखिए यहापे दिया हुआ है कि आप जो यहापे देख सकते हैं जो आपके रोल नंबर है उससे भी यहापे दिये हुए है और इसमें केवल 13,880 candidate ही सेलेक कर पाए है तो इस link पे जाने के लिए आपको वीडियो के नीचे description में इसकी link मिल जाएगी वहाँ से आप यह list डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो का किजिए चले मिलते हैं नेक्स डूडियो में तब तक के लिए बाई